हाई एवरिवरन वेलकम बैक तो माई चैनल तो फ्रेंड आज हम सिंपल सेंटेंस डिसक्स करने वाले हैं तो फिर्स्ट सेंटेंस हैं तुम छोटी छोटी बातों पर गुसा हो जाते हो यू गेट एंगरी ओवर स्मॉल थिंग मैं यह मुवी देख देख कर पग गया हूँ आइम टायड ओव वोचिंग दिस मुवी तुम्हारी बाते मेरी समझ के बाहर है यू और टोक्स आर बियोंड माई अंडर्स्टेंडिंग मुझे चाय पीने की आदत है आइम यूज तू टेकिंग टी नेक्स्ट सेंटेंस है लगता है जैसे तुम्हें बुखारो seems like you have a fever लगता है जैसे तुम्हें बुखारो seems like you have a fever खबरदार अगर उससे बात की तो beware if you talk to him खबरदार अगर उससे बात की तो beware if you talk to him let's see our next sentence वै जरूरत से ज्यादा गाली देता है he abuses more than enough वै जरूरत से ज्यादा गाली देता है he abuses more than enough बच्चे तो सोने का नाम ही नहीं ले रहे हैं children are not ready to sleep children are not ready to sleep तुम क्या खा रहे हो what are you eating तुम क्या खा रहे हो what are you eating let's see our next sentence मैं समझ नहीं पाया हूँ I haven't understood मैं समझ नहीं पाया हूँ I haven't understood next sentence है कितने बत्तमीज हो तुम how rude of you next sentence है मुझे नहाने दो let me take a bath let's see our next sentence क्या तुम बाजार जाओगे will you go to market क्या तुम बाजार जाओगे will you go to market next sentence है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो how can you do so तुम ऐसा कैसे कर सकते हो how can you do so शायद वह मेरे पास आ सकती है she might come to me next sentence है तुमे तो जादुगर होना चाहिए था you should have been a magician यह सुनी सुनाई बात है it's only a rumor यह सुनी सुनाई बात है it's only a rumor next sentence है ऐसा गलती से हुआ it happened by mistake ऐसा गलती से हुआ it happened by mistake let's see our next sentence जल्दी सी ठीक हो जाओ get well soon next sentence है पहले मुझे देखना होगा I will have to check first पहले मुझे देखना होगा I will have to check first मुझे बदनाम मत करो don't defame me मुझे बदनाम मत करो don't defame me let's see our next sentence तुम सुधर जाओ mend your ways next sentence है कभी तो टाइम पर आ जाय करो do ever come on time मैंने कल शाय दी कुछ खाया I hardly eat anything yesterday I hardly eat anything yesterday next sentence है कोई तो तरीका होगा उसे बचाने का there must be some way to save him कोई तो तरीका होगा उसे बचाने का there must be some way to save him so friend यह कुछ daily using sentences थे जो मैंने आप लोग के साथ शेयर किये है friends अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना